फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है आपके लिए, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसी सिलाई मशीन में एक ऐसी पत्ती लगती है जिसकी वजह से हमारी 3 से 4 प्रॉब्लमें दूर हो जाती हैं। और उस पत्ती का नाम भी हम आपको बताएंगे, उसे हम कैसे लगाएं, कहां पर लगाएं, सारा कुछ बताने वाले हैं। एक छोटा सा पुर्जा और आपकी मशीन की लाइफ चेंज कर देगा। ध्यान रखें, एक छोटे से पुर्जे में इतनी दम है कि आपकी मशीन की लाइफ चेंज, अगर वो ख़राब हो जाएगा तो आपकी मशीन धागा भी काटेगी, तेज़ तेज़ आवाज़ भी करेगी और मशीन मतलब बिल्कुल कंडीशन ही ख़राब हो जाएगी। तो ध्यान से देखें वीडियो को, बहुत ही अच्छा वीडियो होने वाला है और आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है, गुजारिश है, जो भी माताएं बहनें भाई वीडियो देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, क्योंकि आपके लिए वीडियो बनाते हैं और आप लोग सपोर्ट भी करते हैं। हम मानते हैं कि आप लोग अच्छे से बात भी करते हैं, आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व होती है। तो चलिए, आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, छोटी मशीन के बारे में जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। लेकिन जो भी माताएं बहनें भाई वीडियो देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आप लोगों से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है। देखें, ये पत्ती है और इसे कैसे लगाना है, हमें इसे कुछ इस तरीके से लगाना है। इस तरीके से ये हमारी लगेगी और इसमें पेंच कसेंगे। ध्यान से देखें और थोड़ा ध्यान से कसें, क्योंकि ये पत्ती है, आसानी से खुलने वाली नहीं है। इसे खोलने के लिए बहुत ही कोशिश करनी पड़ेगी और अच्छा पेंचकस भी होना चाहिए। तो चलिए हम इस पेंचकस से खोलने का प्रयास करेंगे। ये पेंच इसमें लगे हुए हैं, एक ये पेंच है। तो इस तरीके से बस वीडियो को लास्ट तक जरूर बात करें। पहले इसका कचरा हटाना है ताकि पेंच आसानी से खुल सके। तो इस तरीके से पेंच को खोलें। अगर ये पेंच स्लिप हो जाए तो जहाँ से पत्ती लेके आए वहाँ आपको ये पेंच भी मिल जाएगा। तो अब हमें क्या करना है, इस तरीके से मोड़कर और ये पेंच भी खोल लेना है। तो हम इस साइड से खोलेंगे, देख सकते हैं ये। चलिए हम जूम करके दिखाते हैं आपको, ताकि आपको हर चीज़ क्लियर सही से स्पष्ट समझ में आए। नहीं फ़ायदा क्या हमारे वीडियो बनाने से। देख सकते हैं ये पेंच है, ये वाला पेंच है। सर्दियों का टाइम आएगा तब हम धूप में बैठ के बनाएंगे ताकि आपको और भी क्लियर अच्छे से पता चले। चलिए पहले निशान लगा लेते हैं सही से और पेंच हमें ये पेंच खोल लेना है। गाइस दोनों पेंच, एक पेंच ये वाला है, एक वो वाला पेंच है। तो इस तरीके से ये वाला पेंच भी खुल जाएगा। अगर पेंच भाई अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करें। और जो लोग नए भाई लोग या पहले से देख रहे हैं, पहले से हमारे चैनल को विजिट करते हैं, तो वो लोग वीडियो को लाइक करें और एक आध शेयर ज़रूर कर दिया करें भाई। शेयर करने से किसी और का भी भला हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं ये पेंच है, देख सकते हैं ये पेंच। तो इस पेंच को उठाकर सही जगह पे रख लें ताकि ये खो ना जाए। अगर ये खो गया तो फिर दिक्कत हो जाएगी, तो ध्यान से देखें। और ये वाला पेंच भी यहाँ का भी खोल लें। पत्ती को कसने के बाद आपकी कौन कौन सी प्रॉब्लम दूर होने वाली हैं। पहले तो मशीन धागा नहीं काटेगी, उसके बाद दूसरी तेज़ तेज़ आवाज़ नहीं करेगी। तो ये पत्ती को चेंज करने से ही होता है। तो देख सकते हैं ये पत्ती हमारी निकल के बाहर आ गई है और ये हमारा पेंच है, देख सकते हैं। तो चलिए अब हम पत्ती लगाएंगे। तो कैसे हमें लगानी है, इस तरीके से हमने निकाली थी और मुड़ा हुआ हिस्सा हमारा इस साइड रहेगा, नीचे की साइड जो मोड़ वाला हिस्सा है वो नीचे की साइड ही रहेगा। ये देख सकते हैं। तो आपको क्या करना है, थोड़ा इसे क्लीन भी कर लें ताकि अच्छे से कस जाए। जब खोली है तो इसे क्लीन भी कर लें। तो हमारे पास एक ऑयल है, ऑयल ले लें और ये एक ब्रश है, एक ब्रश ले लें। इस तरीके से लेने के बाद और आपको इस तरीके से क्लीन कर लेना है। आप लोग कहाँ से वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें ताकि हमें भी खुशी होती है कि आप लोग बहुत दूर दूर से हमारे वीडियो को देखते हैं और उससे कुछ फ़ायदा उठाते हैं। तो बस हमें खाली एक लाइक चाहिए और आपसे कुछ एक्स्ट्रा हमें नहीं चाहिए। तो इस तरीके से सफाई हो गई, देख सकते हैं। इस तरीके से अच्छे से सफाई कर लें। अब हमें पत्ती को लगा लेना, देख सकते हैं ये वाली पत्ती है। तो इस पत्ती को लगाएं तो कैसे लगाएंगे, इस तरीके से लगाएंगे, जैसे हमने उसे खोला था वैसे हमें इसे लगाना है। खुल तो आसानी से जाती लेकिन लगने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। तो इसे लगाने के लिए हमें क्या करना है, मशीन को लिटा लेना है। लिटा लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, तब अच्छे से लग जाएगी। देख सकते हैं ये दोनों पेंचों को हमें कसना है। तो इस तरीके से इसमें पेंच को रख लें, ध्यान रखें खोना नहीं चाहिए। अगर खो गया तो फिर हमें नया लगाना पड़ेगा। तो इस तरीके से तो थोड़ा थोड़ा कस लें, पहले इसे कस लें, फिर उसके बाद हमें ये वाला कस लेना है। चलिए ये वाला भी कस लेते हैं, फिर अच्छे से उसे। भाई चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, आप लोगों से गुजारिश भी है इसी बात की, क्योंकि आपकी बस आपकी लाइक पाने के लिए हमें ये सब कुछ करना पड़ता है। तो गाइस अब हमें क्या करना है, ये वाला पेंच कसना है, लेकिन ये पेंच खो गया। लेकिन बहुत देर हमने ढूंढा तो ढूंढने से हमें कहाँ मिला, अभी अभी दिखाते हैं कि कैसे ये गायब हो जाता है और कैसे ये छुप जाता है। तो देख सकते हैं, ध्यान से देखें थोड़ा, पेंच आपको कहाँ दिखाई पड़ रहा है, ये देख सकते हैं, ये इसके अंदर ये इसमें जाके खो गया था, ठीक है। लेकिन अब हमें दिखाई पड़ा बहुत देर बाद। तो चलिए ऐसे ही पेंच खो जाते हैं ये, तो ध्यान से इन्हें खोलना है। तो कुछ इस तरीके से हमें रख दिया, रखने के बाद इस तरीके से कस लें, खूब अच्छे से कसना है। इसे बोलते हैं डोंगी की पत्ती, मार्केट में इजीली मिल जाएगी आपको। इस तरीके से इसे कस लें, फिर आपकी मशीन की ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी, आपकी मशीन धागा नहीं काटेगी और तेज़ तेज़ आवाज़ नहीं करेगी। इसका रीज़न भी क्या है, रीज़न भी हम आपको बताएंगे क्यों ऐसा होता है। तो चलिए ये हमारा काम इतना हो गया। तो चलिए अब हम आपको नाल कस लेते हैं। इसकी नाल आपको पूरी नाल चेंज करनी है तो वो भी हम आपको वीडियो बना के देंगे, क्योंकि अगर नाल में कोई गड़बड़ी हो जाती है और आप लोग सही नहीं कर पाते हैं तो पूरी नाल भी आती है। तो देख सकते हैं अब ये हमारी डोंगी पत्ती नहीं लग गई है, अब ये अच्छा काम करेगी और ये यहाँ पर कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं रहेगी और ये ना धागा काटेगी ना ही कोई कैसी भी समस्या नहीं देगी। तो चलिए अब हम नाल को कस देते हैं दोबारा। इस तरीके से आपको कसना है नाल को। ध्यान रखें इसमें ऑयल कौन सा यूज करना है, ऑयल का बहुत ही विशेष महत्व होता है इसमें। तो ऑयल आपको नारियल तेल यूज करना है। तो इस तरीके से दोनों पेंचों को कस लें बारी बारी से।
कौन है, कौन है तू? हम ना थे फूक किसने करी, हमने करी नहीं, हमने करी थी।
हमें तुम्हें
अच्छा
कितने लोग
आज चुप रहो, चुप रहो करो।
लोग बाबू लोग।
तो गाइस देख सकते हैं कुछ इस तरीके से दोनों पेंचों को बराबर कस लें, इस तरीके से अच्छे से टाइट कर लें और आपकी ये समस्या दूर हो गई, आपकी मशीन धागा नहीं काटेगी। थोड़ा नाल को सही से बैठाएं, नाल को अगर थोड़ा भी तिरछा विरछा कस दिया तो फिर कोई नई दिक्कत तैयार हो जाएगी, इसलिए ध्यान से देखें और अच्छे से नाल को सही से कस लें। तो आज हमने चेंज करके दिखाया आपको, डोंगी की पत्ती से बोलते हैं, मेड इन जापान की है ये। और मशीन बहुत ही।